नमस्कार, AIPPA के इस मंच पर आप सभी का स्वागत है। AIPPA यानी All India Progressive Politics Association एक ऐसी मुहिम है जो कि देश में ऐसे व्यक्ति या ऐसे विचार जो कि विकासशील राजनीति की बात करते हो, विकास की राजनीति के पोषक हों, उनको एक मंच प्रदान करता है। इस समय हमारे साथ है मयूर टंडन जी। आइए सीधे इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इस वर्तमान में राजनीतिक हालात कैसे हैं और किस तरीके के बदलाव होने चाहिए। सर, जिस तरीके से वर्तमान में इस समय राजनीतिक परिदृश्य है, मुद्दों आधारित जो राजनीति होनी चाहिए जिसकी परिकल्पना की गई, वो राजनीति नहीं हो रही है, ऐसा बहुत से लोगों का मानना है। क्या कहना चाहिए?
नहीं, मुद्दे तो सारे ही हैं। राजनीति जब होती है तो ये मुद्दे नए नहीं हैं, हर बार यही मुद्दे होते हैं। टाइम के हिसाब से, आजकल की करंट परिस्थितियों के हिसाब से मुद्दों में चेंज होता है, बट मुद्दे वही हैं। सब लोग ऑपोजिशन वाले वही कहते हैं, किसान बदहाल है, बेरोज़गारी है, उद्यमी परेशान है, महिलाओं की सुरक्षा नहीं है, ये सब वही मुद्दे हैं जो हर बार उठते हैं, बट इस पर सोल्यूशन की बात कोई नहीं करता है। करंट गवर्नमेंट ने बहुत से पॉजिटिव स्टेप्स लिए हैं। लॉ एंड ऑर्डर में तो एक्सेलेंट डिलीवरी है उनकी। हम लोग बहुत सेफ फील करते हैं, कहीं पे भी कहीं कोई इशू नहीं लगता है, कोई गैंग वॉर नहीं है, कहीं किसी से बिजनेसमैन से कोई हैरेसमेंट नहीं है, कोई एक्सटॉर्शन नहीं है। इसमें तो टेन आउट ऑफ टेन इस गवर्नमेंट को मिलता है, बिल्कुल। They have done a commendable job. जहाँ तक एम एस एम ईज़ और छोटे मंझले बिजनेसमैन को फ़ायदा पहुँचाने की बात है, इसमें प्रॉब्लम रही है, थोड़ा कोरोना का असर रहा है। Businessman have been working with full expenditure on zero revenues, तो they have to depend on external factors. उसमें बहुत से लोगों का नुकसान हुआ है, बहुत से लोगों ने रोज़गार अपना, लोगों का एम्प्लॉयमेंट कम किया है, क्योंकि उनकी भी मजबूरियां हैं, उनको अपना घर भी चलाना है, उनको अपना उद्योग भी चलाना है। सरकार में उससे मदद की उपेक्षा की जाती है, वो थोड़ी सी जिस लेवल पे आनी चाहिए थी नहीं आई है। बट गवर्नमेंट का एजेंडा और गवर्नमेंट का एटीट्यूड बहुत पॉजिटिव है इन सब चीज़ों में। उनके भी हाथ कई चीज़ों में बंधे हुए हैं, ये हम लोग समझते हैं। कोई भी ऐसे आके पैसे बांट नहीं सकता है। वो ओवरऑल बिजनेस एनवायरनमेंट इम्प्रूव करना होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ बढ़ानी होती हैं, उस पर वो लगातार काम कर रहे हैं और हमको उम्मीद है कि ये पॉजिटिव आउटलुक से चीज़ें और बेटर होंगी।
जैसा आपने शुरू में बोला कि जो मुद्दे हैं वो हर बार वही रहते हैं, ऐसी क्या वजह है कि वो मुद्दे हर बार बने तो रहते हैं लेकिन सॉल्यूशन नहीं उनका निकल पाता? चाहे हम सर्वांगीण विकास के जो मुद्दे हैं, सड़क की बात करें, बिजली की बात करें, ये मुद्दे किसान की बात करें, ये हर चुनाव के समय चर्चा में तो होते हैं, लेकिन इन पे मतलब एक सॉल्यूशन क्यों नहीं आ पाता? क्या राजनीतिक पार्टियां में, राजनीतिक पार्टियां जो उनके अंदर वो विल नहीं है या क्या वजह हो सकती?
नहीं, मुद्दों का हल तो निकलता ही है। पहले राम मंदिर बनेगा, राम मंदिर कब बनेगा, bjp डेट नहीं बताएगी, ये सब ऑपोजिशन बोलती थी, बट मंदिर का काम शुरू हुआ, मंदिर बन रहा है, बहुत पॉजिटिव चीज़ है। 370 हटा, ये हमेशा से एक एजेंडा रहा है, उस पर काम हुआ है।
यूनिफॉर्म सिविल कोड एक उनका एजेंडा था, बहुत हम लोग बचपने से देखते थे कि उस पर यही तीनों एजेंडा लेके bjp पार्टी चलती थी। काम हो रहा है। यूनिफॉर्म सिविल कोड सबको मालूम है कि बहुत आसान चीज़ नहीं है, इसको हटाना, इम्प्लीमेंट करना बहुत मुश्किल काम है, बट उस पर काम चल रहा है। कई चीज़ों पे बहुत पॉजिटिव काम हुआ है। ट्रिपल तलाक जैसी चीज़ आई, इम्प्लीमेंट हुई है कि अब उसको बैन किया गया है। इससे यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरफ ही काम है। पॉपुलेशन कंट्रोल आज उस पर बात हो रही है, यही एक पॉजिटिव चीज़ है, वरना इन चीज़ों को अवॉइड अवॉइड किया जाता था और आज तक ये सब मुद्दे ओवरलुक किए गए थे। बट आज इन मुद्दों को कंसिडर किया जा रहा है, ये बहुत पॉजिटिव बात है। आने वाले समय में इसका बेनिफिट मिलेगा ही। जहाँ तक कि गवर्नमेंट के एजेंडे की बात है, हम लोग बिजनेसमैन को तो ये लगता है कि गवर्नमेंट का agenda law and order provide करना, health facilities, education and employment, ये चार चीज़ें अगर गवर्नमेंट प्रोवाइड कर दे, एंड लॉ एंड ऑर्डर तो है ही है, अगर ये गवर्नमेंट ने प्रोवाइड कर दिया तो ये जो सब्सिडीज़ है, फ्री बांटना, और ये जो नए नए लोग अलग अलग पॉलिटिशियंस वादे करते हैं फ्री बिजली देंगे, फ्री पानी देंगे, ये बहुत ही डिस्करेज होना चाहिए और बहुत ही गलत सिस्टम चालू हो रहा है। कोई लैपटॉप बांट रहा है, ये सब वोट खरीदने की राजनीति नहीं होनी चाहिए।
पहले इंफ्रास्ट्रक्चर पे जो है काम होना चाहिए तो अपने आप ये सारी चीज़ें दुरुस्त हो जाएंगी।
हाँ।
जी बिल्कुल सही बात है। आ, uttar pradesh की राजनीति की बात करें, चूँकि हम uttar pradesh में इसमें राजधानी लखनऊ में मौजूद हैं और आगामी विधानसभा चुनाव है, यहाँ पे कभी क्षेत्रीय पार्टियों का बड़ा दबदबा होता था, लेकिन आने वाले सालों में देखा गया पिछले सालों में कि क्षेत्रीय पार्टियों का प्रभाव धीरे धीरे कम होता गया, चाहे बसपा हो चाहे सपा हो। आपको नहीं लगता ये क्षेत्रीय पार्टियों का वर्चस्व इसी वजह से कम हुआ क्योंकि ये क्षेत्रीय मुद्दों से भटक गई?
हाँ बिल्कुल, क्षेत्रीय मुद्दों से भटकी है। लॉन्ग टर्म विजन की कमी दिखती है, long term vision national parties में ज़्यादा दिखती है, इसीलिए लोग उनसे ज़्यादा जुड़ते हैं। क्षेत्रीय पार्टी के कोई एडवांटेजेस भी होते हैं जो कि लोग फील करते हैं कि हम उनसे जुड़े हुए हैं, उनको अप्रोच करना ज़्यादा आसान होता है, वो आपके मददगार ज़्यादा साबित होते हैं। बट नेशनल पार्टीज़ ने जिस तरह से अपना कैडर बढ़ाया है, जिस तरह एजेंडा इस्टेब्लिश किया है, पार्टी का बेस बढ़ा हुआ है, वो भी रीच कर रहे हैं पब्लिक को, और पब्लिक उनसे जुड़ रही है।
रही बात राजनीति की, तो हमेशा से युवाओं को भागीदारी देने की बात होती रही है, महिलाओं को भागीदारी देने की बात होती रही है, लेकिन कुछ कम दिखता है, मतलब बातें जितनी होती है उस हिसाब से तो भागीदारी नहीं दी जाती। क्या वजह हो सकती है और किस तरीके से युवाओं को भागीदारी दिया जाए, प्रोत्साहन किया जाए कि वो आगे बढ़े?
भागीदारी तो देखिए बढ़ ही रही है, हमें तो नहीं लगता है कि भागीदारी नहीं बढ़ रही है। बट जैसे I am a first generation entrepreneur, तो I also feel कि ये जो कास्ट वाला सिस्टम है और पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफ़र करने वाला सिस्टम है कि बाप के बाद बेटा उनकी गद्दी संभाले, ये चीज़ डिस्करेज होनी चाहिए। It should be a fair play, anybody who is capable should get an opportunity.
Just because you are born there in the family and you get the seat, this is not welcome at all. We don't believe in this system. और ये डिस्करेज होता है जहाँ पे युवाओं को दिख रहा है कि उनको पार्टी रिकग्नाइज़ कर रही है, किसी भी कास्ट से आ रहे हैं, किसी भी उससे आ रहे हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर उनमें पोटेंशियल है, वो रिकग्नाइज़ हो रहे हैं तो वो जुड़ेंगे ही।
एक बिजनेसमैन है, इस समय किसान आंदोलन जो है वो अपने चरम पे है, पार्टियाँ जो है कुछ समर्थन में हैं और सरकार को विपक्ष भी घेरने की कोशिश कर रहा है। तो एज अ बिजनेसमैन हम आपसे सवाल पूछना चाहेंगे, जो ये किसान आंदोलन हो रहा है वो लगातार ये कह रहे हैं कि इसमें प्राइवेट सेक्टर इन्वॉल्व हो जाएगा तो नुकसान होगा, इस पर क्या सोचना है आपका?
बिल्कुल गलत है। किसानों को भड़काया गया है, ऐसा कुछ नहीं है। किसान बिल किसानों के लिए ही बना है, उनके हित के लिए ही बना है। किसी भी प्राइवेट सेक्टर किसानों का नुकसान करके राइज नहीं कर सकता है। और इस सरकार का जो एजेंडा है वो कहीं से भी ये नहीं दिखता है कि वो किसानों का हित करे और बिजनेसमैन को फ़ायदा पहुंचाए। ये बिल्कुल ही गलत फैलाया गया अफवाह है और किसान इसमें भटके हुए हैं। हम आने वाले दिनों में बिल्कुल ये लगता है कि उनको सही चीज़ समझ में आएगी। बहुत अब किसान आंदोलन ठंडा भी इसीलिए पड़ा है कि लोगों को समझ में आने लगा है कि ये मेन मुद्दा नहीं है।
बहुत बहुत सर धन्यवाद आपका अपने विचार हमारे साथ साझा करने के लिए। तो आप हमारे साथ थे मयूर टंडन जी, जिन्होंने सीधे तौर पे देश की राजनीति और जो आंदोलन, किसान आंदोलन चलो उस पर अपने विचार रखे। और आप जो है हमारे साथ जुड़े रहें AIPPA के साथ। हम फिर उपस्थित होंगे किसी नए गेस्ट के साथ और उनके विचार जानने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।